CSE को एक सोच बजाते थे, concept के लिए लड़ते थे कि CSE आज इस वरूप में है वैसा बन सकता है जब से डिजिटल इंडिया या नाशनली गवर्नेस प्रोग्राम बना था भारत का और जब तमाम डिजिटल प्रोग्राम की संज्रक्चना की गई थी तब यह सोचा गया था कि डिजिटल इंक्लूजन इसका एहम हिस्सा होगा तो चाहे जितने भी आउनलाइन प्रोग्राम्स बन जाएं, बैंकिंग के कॉन्प्रिटराइजेशन हो जाए, रेलवेज का हो जाए या फिर पासपोर्ट, बर्थ सर्टिफिकेट्स, इडिस्ट्रिक्ट, जितने मिशन मोड प्राजेट्स इंप्लिमेंट हो रहे थे और या फिर इंफ्रस्ट्रक्टर बन रहा था कि इसे वाइड इरिया नेटवर्क या डेटा सेंटर्स या क्लाउड इतने इस्टैबलिश हो जाएं बट उसके साथ सबसे महत्पून था कि जो भारत के गाउं में सुदूर साराकों में लोग रहते हैं उनको इन डिजिटल सुदाओं को कैसे मिद दिया जाए तो उसके लिए कॉमन सर्विस सेंटर्स की संग्रचना की गई थी कि वो सेंटर्स हों जहां लोग असिस्टेड आक्सेस में जाके सर्विस को ले पाएं उसी सोच से शुरू हुआ था और यह भी हुआ था कि विलेज लेवल ऑंट्रेपेनर होगा जो निवेश होगा वो विलेज गाउं पे जो रहने वाला एक यूवक या यूटी है वो इन्वेस्ट करेगी वो सेंटर को चलाएंगी और सरकार का बस यह काम रहेगा कि उस सेंटर को इनेबल कर दे सर्विसेज दे करके और उससे जो रिवेन्यू निकलेगा उसी को उसी से उसकी आमदनी होगी उसी से वो सफल हो पाएगा तो उससमें मुझे याद है कि कुछ विभाग भारत सरकार के यह चाहते थे कि यह मॉडल नहीं सक्सेस्फुल होगा प्राइवेट वेक्ति को सरकारी से वह हम कैसे दे सकते हैं और यह डिबेट होती थी कि क्या यह सेंटर सरकार खुद बनाए खुद अपना कंप्यूटर खरीदे खुद लोगों को रोजगार दे करके अपॉइंट करे बट उस समय यह था कि अगर सरकारी सेंटर बनाए जाते तो हो सकता है वह उतने अच्छे तरीके से नहीं चल पायते जैसे आज चल रहे हैं क्योंकि सरकारी सेंटर पे अगर वेतर मिलता रहता सेंटर चले या न चले तो फिर सेंटर बंध ही रहता प्राया तो यह आप लोगों की शक्ती का प्रतीक है कि आज सेंटर्स भली भाती चल रहे हैं और पिछले पांक छे वर्षों में जो बढ़ोतरी हुई है CSC की और जो चार लाख से ज़्यादा सेंटर्स हो गए है यह डिजिटल इंडिया के सपने को साकार करने का सबसे अहम कदम है पिछले दिनों हम लोगों ने कुछ और कदम उठाए जैसे उमंग उमंग जो हमारा मॉबाइल आप है जिस पे 1290 से ज़्यादा सेवाइं उपलब्द हैं जो सेवा CSC ओफर करेगा उसके लिए उसके जो सर्विस चार्जेस हैं उसके लिए जो प्रिंट आउट लेने के या किसी डेटा के चार्जेस हैं वो अलग होगा बट भारत सरकार की तरव से यह सेवाइं निशल्प CSC को उपलब्द कराई गई है इसी के तरह से भारत सरकार की तरफ से मैं कह सकता हूँ कि डिजिटल इडिया कॉर्परेशन या नाशनली गवर्नस डिविजन जितनी सर्विसेज ओफर कर रहा है चाहे वो हल्थ के संबन्द में आविशमान भारत डिजिटल हल्थ मिशन की होंगी या एंडियर जो एडियूकेशन की होंगी या आने वाले समय में अग्रिकल्चर की सर्विसेज होंगी लॉजिस्टिक्स की सर्विसेज होंगी या सब सीएसी के माध्यम से ओफर की जाएंगी और सीएसी ही इन सभी योजनाओं को सफल बनाएगा वनना सिर्फ हार्डवेर लगाने और सौफटवेर लगाने से कोई डिजिटल सर्विस एनेबल नहीं होती है जब तक उसको लास्ट माइल को पे जाकर के कोई गाउं के विक्ति को सेवा न उपलब्द कराए तब तक वो सेवा सफल नहीं हो सकती है करमचारियों को करमचारियों को बधाई देता हूँ करत है हमें कि हमने आज जंग जीत ली जो पची है वो भी कल को जीत लेंगे जी कभी CSC, CSC मेरी पहचान हर शहर से मोड़के, गाउं घाट जोड़के खान ज़ार की जमीए को हो नहें तिरे से तोड़के लाएंगे एक नया, नई हवा का आसमा आसमा में घूमके, नया दे हाथ सूबके खरा करेगे एक नया हिंदोस्ता CSC बिजली या पानी, कंप्यूटर की ट्रेनिंग अरे आवा गमन के साधन या हो दवा कि सुविधा टेली मेडिसन से हो तगडा सशक्त भारत बैंक आये घर में, कन्फ्यूजन ना दुविदा कॉमन सर्विस सेंटर में, एंटर करो रे भाई डिजिटल सेवा का आनंद ले लो भाई सर उठाए महिला, ना हो किसी सहारे हर गाउं में है मजमा, आधार में हमारे सरकार पास जाए, क्यों आम बनना जो हो सरकार खुद ही आए, क्या हाद चाल बोलो हो घर्व है हमें की हमने आज जंद जीत ली जो पची है वो भी कल को जीत लेंगे जी कभी CSC, CSC मेरी पहचा